अयोध्या में चमत्कार पर चमत्कार, श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने आए खुद जटायु। जब विलुप्त प्रजाति के गिद्ध प्रकट हुए तो लोग उनकी पूजा करने लगे और उन्हें जटायु का वंशज मानने लगे। क्या है पूरी खबर, जानिए विस्तार से। पाकिस्तान हिल गया है कि अयोध्या में किया चल रहा है। दोस्तों, Ram mandir बनकर तैयार है। अयोध्या को दुल्हन की तरह सजाया गया है। श्री रामलला की मूर्ति तैयार है। अभिषेक के प्रकार को परिभाषित किया गया है। अब तो बस 22 जनवरी का इंतजार है, जब 500 साल की कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार रामलला अपने जन्मस्थान पर भव्य मंदिर में विराजमान होंगे। हर जगह के लिए आवेदन पत्र दिए जा रहे हैं और पूरी दुनिया की नजरें अयोध्या पर हैं। इसी बीच अयोध्या में चमत्कार पर चमत्कार हुए जा रहे हैं। गिद्ध भारत में पूरी तरह से विलुप्त प्रजाति बन चुका था। गिद्ध को हम जटायु कहते हैं और जिसे प्रभु श्री राम ने तात कहकर संबोधित किया था। हाँ दोस्तों, अचानक से जटायु राजा के वंशज अयोध्या पहुंचे। मिल्कीपुर तहसील के धरौली गांव में विलुप्त प्रजाति के गिद्धों का झुंड पहुंचने से पूरी दुनिया हैरान है कि भारत से गिद्ध पक्षी पूरी तरह से गायब हो गए हैं या वे खत्म हो गए हैं। वे अचानक भारत के उस हिस्से में क्यों जा रहे हैं जहां श्री राम रहते हैं? पाकिस्तान को भी अनजाने में भारतीय श्री राम को स्वीकार करने के लिए मजबूर होना पड़ा कि अयोध्या में कुछ ताकतें जरूर हैं और पूरा देश इस बात को मानता भी है। और मैं श्री राम की धुन में डूब चुका है। हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या और कोई धर्म से, हर कोई इस वक्त श्री राम के नारे लगा रहा है। इस सदी का सबसे बड़ा दिन 22 तारीख बन गया है, जिसका इंतजार पूरी दुनिया कर रही है। और भारतीयों की तो बात ही ना करो, इस दिन पूरे देश में दिवाली मनाई जाएगी। जी हाँ, कमेंट में जय श्री राम लिखना न भूलें और हम हो रहे चमत्कारों के बारे में हर वीडियो पोस्ट करते रहेंगे।